अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज मैथ का हमने चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट करना है, जिसकी पहली एक्सरसाइज 5.1 में पहला क्वेश्चन है, write the constants given in the expression. कहते हैं ये जो एक्सप्रेशन दिए हुए हैं इनमें बताएं कॉन्स्टेंट्स कौन कौन से हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में कॉन्स्टेंट्स, वेरिएबल्स और लिटरल्स के बारे में बहुत डिटेल से बताया था, एक दफ़ा फिर से सुन लें। कॉन्स्टेंट्स किसे कहते हैं? कॉन्स्टेंट्स कहते हैं उन सिंबल को जिनकी फिक्स्ड न्यूमेरिकल वैल्यू होती हैं। आसान लफ्ज़ों में याद करने के लिए ये जो काउंटिंग के वर्ड्स होते हैं वन टू थ्री, इनको हम कॉन्स्टेंट्स कहते हैं, ठीक है। One two three four five six seven eight so on, ठीक है। इन्हें हम क्या कहते हैं? कॉन्स्टेंट्स। और वेरिएबल्स क्या होते हैं? वेरिएबल्स कहते हैं उन सिंबल को जिनकी फिक्स्ड न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं होती, ठीक है, जिनकी फिक्स्ड वैल्यू नहीं होती। और आसान लफ्ज़ों में एक्स वाई ज़ी, इन तीनों को हम कहते हैं ये क्या है? वेरिएबल्स हैं। तो इन क्वेश्चंस में उन्होंने कहा है बताएं जी कौन कौन से कॉन्स्टेंट्स यूज़ किए गए हैं। अब क्वेश्चन नंबर वन है थ्री एक्स प्लस फोर। वैसे तो यहाँ पे काउंटिंग के वर्ड्स दो नज़र आ रहे हैं, थ्री और फोर। अब कहते हैं इनमें से बताएं कांस्टेंट कौन से हैं। एक और नई चीज़ आपके सीखने के लिए, एक्स इसमें क्या है? वेरिएबल है। वो वैल्यू जो वेरिएबल के साथ होती है, वो कांस्टेंट जो वेरिएबल के साथ होता है उसे हम कहते हैं कोफिशिएंट। क्या कहते हैं? कोफिशिएंट। वो कांस्टेंट जो वेरिएबल के साथ होता है उसे हम कहते हैं कोफिशिएंट। थ्री इसका क्या है? कोफिशिएंट है। तो इसका मतलब थ्री कांस्टेंट नहीं हुआ, कांस्टेंट क्या हुआ? फोर, ठीक है। इस तरह सेकंड क्वेश्चन है two x cube minus one. कहते हैं इसमें बताएं कॉन्स्टेंट्स कौन से हैं। वैसे तो टू और माइनस वन कांस्टेंट नज़र आ रहे हैं हमें, मतलब काउंटिंग के वर्ड्स हैं, लेकिन वो कांस्टेंट जो वेरिएबल के साथ होता है वो क्या होता है? कोफिशिएंट। इसलिए यहाँ पे कांस्टेंट क्या होगा? माइनस वन। क्लियर है? ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम इसी तरह ही है। अब ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में देखो दो वेरिएबल्स यूज़ किए गए हैं, वाई और एक्स, ठीक है। फाइव वाई के साथ है तो फाइव क्या होगा? Coefficient. Two y, two x के साथ है टू क्या होगा? कोफिशिएंट। तो क्या यहाँ कोई और कांस्टेंट नज़र आ रहा है? नहीं है। तो इसका मतलब इस एक्सप्रेशन में कांस्टेंट क्या हुआ? सिफर, जीरो। क्लियर है? सेकंड क्वेश्चन है, उसमें कहा है उन्होंने write the variables taken in the equations. कहते हैं वेरिएबल्स बताएं जो इक्वेशंस में यूज़ हुए हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है वेरिएबल्स कितने हैं? एक्स वाई जी। मैथ में वैसे टोटल एट वेरिएबल्स यूज़ किए जाते हैं, लेकिन जो हमारे सिलेबस में है वो तीन वेरिएबल्स यूज़ किए गए हैं, एक्स वाई जी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में वेरिएबल क्या होगा? कौन सा वेरिएबल यूज़ हुआ है? एक्स। तो आपने क्या लिख देना है? एक्स। सेकंड क्वेश्चन में कौन कौन से वेरिएबल्स यूज़ हैं? दो यूज़ हैं, एक्स और वाई। तो आपने लिख देना है एक्स कॉमा वाई, या ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स एंड वाई। क्लियर है? थर्ड क्वेश्चन है बी एक्स प्लस डी, इसमें कौन सा वेरिएबल यूज़ है? एक्स। क्लियर है?
थर्ड क्वेश्चन है, उनमें उन्होंने कहा है write the literals used in the equations. कहते हैं इन इक्वेशन में जो लिटरल्स यूज हुए हैं वो बताएं। मैंने आपको कल भी बताया था पिछले लेक्चर में कि लिटरल्स कहते हैं उन अल्फ़ाबेट्स को, मतलब एक्स वाई जी को निकाल के जितने भी अल्फ़ाबेट्स बचते हैं उसे हम कहते हैं लिटरल्स। ठीक है, किसको? एक्स वाई जी को निकाल के जितने भी अल्फ़ाबेट्स बचते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? लिटरल्स कहते हैं, क्योंकि एक्स वाई जी तो वेरिएबल है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन में देखो कहते हैं बताएं कौन कौन से लिटरल्स यूज हुए हैं। ए बी सी, ठीक है, क्योंकि एक्स वाई क्या है? वेरिएबल्स हैं। एक्स वाई को निकाल के जितने भी अल्फ़ाबेट्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? लिटरल्स। तो इस क्वेश्चन में कौन कौन से लिटरल्स यूज हुए हैं? ए बी सी। आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं A comma B comma C, और इस तरह से भी लिख सकते हैं A comma B and C. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन है C x square minus D x is equal to zero. कहते हैं इसमें बताएं कौन कौन से लिटरल्स यूज हुए हैं। सी और डी, ठीक है, सी एंड डी, मतलब एक्स क्या है? वेरिएबल है, और सी और डी क्या है? लिटरल्स। लेकिन आपने इन क्वेश्चन में सिर्फ बताना है कि लिटरल्स कौन से हैं। तो लिटरल्स क्या है? सी कॉमा डी। क्लियर है? या आपने क्लास वर्क अपनी करना है नोटबुक में, नीट मैथ की नोटबुक में क्लास वर्क नंबर वन।